ओम शान्ति, ओम शान्ति, ओम शान्ति और जितना हम योगी बनते चलेंगे, उतने ही सिद्धी स्वरूप बनते जाएंगे हमारी दृस्टी से, हमारी वानी से, हमारी संकल्प से, आत्माओं की मनो कामना ही पुरुन होंगे तभी तो हम इस देव के रूप में प्रख्यात होंगे लोग ऐसे ही गायन थोड़ी करते है गांधी जी का गायन है नेरु जी का गायन है चंद्रिशेखराजाद जी का गायन है क्यों गायन है? कुछ किया तब तो गायन है हमने भी लोगों की जो योगी होगी तो तयार हैं योग युक्त होने के लिए इसकी महत्ता को अपने पास जरूर लिख करके रखा करें क्यों योग युक्त होना जरूरी है, क्यों कर्म योगी बनना जरूरी है जब इसकी महत्ता हमारे सम्मुक होगी आने वाले समय में आज भले ही कोई मंच पर हो लेकिन आने वाले समय में योगी आत्माएं मंच पर होंगी वही सभी आत्माओं की मनों कामनाएं पुरुन करेंगे वही सर्वात्माओं को गती सद्गती प्रदान करेंगे उन्ही से पर मात्मा प्रत्यक्ष होंगे वही पुण्यात्मा और महात्मा के रूप में गाय जाएंगे, पूझे जाएंगे इसलिए अपने आपको अब योग की ओर हम लेकर के चलें लेकिन इसका आधार भी हमारे पास होना जरूरी है योग ऐसे ही तो नहीं लग जाता एक तो हम अच्छी practice करें दूसरी बाई जिन्हें योगी बनना है उन्हें अंधे, बहरे और गूंगे होने की आवश्यकता है जब तक दुनिया दिखाई देती रहेगी दुनियावी बातें सुनाई देती रहेंगी दुन्यावी बाते ही मुख से हम चर्चा करते रहेंगे तो योगी नहीं बन सकेंगे आज बाबाने हमें home work दिया था कि बच्चे आज उपर रहो नीचे नहीं विचार करें सारे कल्प हम नीचे ही रहते हैं इस साकार स्रिस्टी में ही रहते हैं सतियूग में भी, टृता में भी द्वापर में भी, कल्यूग में ही केवल संगम यूग में हमें उपर के दो लोकों का ज् Martine प्राप्त होता है परमधाम का, सुक्ष्म वतन का सोचे, परमधाम में क्या स्थिती होगी क्या नुभूती होगी कि शिव बाबा वहां से नीचे ही नहीं आना चाहते सुक्ष्वतन में भी क्या अनुभव होगा कि ब्रह्मा बाबा जब से गए है वहीं बैठे हुए है कि अब मैं यहीं रहूँगा हमारे पास केवल संगम युग है इन उपर के दो लोकों का अनुभव करने का मैं अपने बाब को ना जान सकों कि वो कौन है क्या है तो फिर मेरे इस जीवन में कुछ न कुछ अभाव रह जाएगा कमी रह जाएगे जानेंगे कैसे जब उनके साथ रहेंगे समीप रहेंगे इसलिए योगी अर्थार अब उपर रहना शुरू करें रह सकते हैं उपर या नीचे वाले आपको खीच लेते हैं क्या इस्थिति उपर रह सकते हैं या नीचे वाले रहने नहीं देते आपको उपर आई सब कह रहे थे ना कि अपने मन का ही बंधन है अब मन के बंधन को तोड़ें मन मनाभव हो जाएं प्रैक्टिस भी करें और साथ ही देखें प्यार हमारी योग काधार क्या है कर्म योग काधार है प्यार व्यक्ति किसके साथ रहना पसंद करता है जिसके साथ प्यार है आपने प्रेमी प्रेमी काओं को देखा होगा सागर के किनारे बैठे रहते हैं सुबह से शाम तक बैठे रहेंगे या बगीचे में भी सुबह से शाम तक बैठे रहेंगे प्रेमी प्रेमी का क्यों? प्यार इसलिए एक दूसरे की कंपनी अच्छी लगते है, तो वो प्रेमी प्रेमी का सारे दिन एक दूसरे के साथ रह सकते हैं हम अपने परमपरियतम के साथ, अपने परम growingitra के साथ, अपने साजन के साथ, अपने परमशिक्षक सद्गुरू के साथ जो हमारा संसार है, क्या हम उसके साथ नहीं रह सकते? मीरा जी प्रेम में डूबी रहती थी उनको देख करके श्री कृष्ण जी दिखाई दिया करते थे क्या हम ऐसे प्रेम में नहीं डूब सकते बाबा ने हमें कितना कुछ दिया है बाबा है तो हम है यदि बाबा को अपने जीवन से माइनस कर दें तो हमारी जीवन में कुछ भी नहीं बचता तो बाबा ने मुझे इतना कुछ दिया है बाबा के प्यार को उपकार को उन प्राप्तियों को याद करके हम उनके प्यार में डूबे रहा करें प्यार आधार है योग का बाबा जिसको कहते हैं जहां महबबत है, वहां महनत नहीं है, और यदि तुम्हें योग में महनत करने की ज़रत पड़ती है, तो इस पस्ट है कि महबबत कहीं न कहीं कम है, या तो महबबत बच्चों से जुड़ी हुई है, पती से जुड़ी हुई है, वस्तुओं से जुड़ी हुई है, या पुर लोग में तन यहां बैठा है, लेकिन मन कहां है, बुद्धी कहां है, देखें, अपने आपको हमें देखना है, तो प्यार, प्यार को बढ़ाते जाएं, बाबा ने कहा जितना प्राप्तियों को याद करेंगे, बाबा से प्यार बढ़ता जाएगा, जितना निराकार इस्थि के लौक की की है यह जो प्यार है यही सर्व खजानों की चाबी है प्यार में ही भगवान को बांधा जा सकता है इसलिए प्यार डूबी